Good morning students, today we are starting new chapter, chapter number 7, drawing with paint यहाँ पर हमारे जो friends है, वो क्या कह रहे है, I love painting and drawing तो Gilbert क्या कह रहे है, okay चिल्टो, we can do it too on computer using MS paint हमें painting and drawing तो हमने drawing book में किया है, वो हमें पसंद भी है तो अब कहां पर करना है, computer में, with the help of MS paint MS paint में हमें drawing भी करना सिखना है, तो सबसे पहले introduction You can draw pictures in computer using paint, paint has various tools like pencil, eraser, color box, etc With which we can draw, यह क्या कह रहे हैं, कि हम computer में भी drawing कर सकते हैं, with the help of paint और paint में कितने tools होते हैं, 3, pencil, eraser and color box Now, how to open a paint, open केसे करना है paint को, सबसे पहले how to open a paint Step 1, move the mouse pointer on start button सबसे पहले कहां पर जाना है, start button Then, click on it, start menu appears उस पर click करोगे तो start menu आएगा Start menu में जाके आपको कहां पर जाना है, all programs Step 3, then click on accessories अब कहां पर जाना है, accessories में And then select paint Now, paint will be shown on a screen अब आपको कहां पर दिखेगा, paint अपनी screen पर सबसे पहले कहां पर जाना है, start button यह हमारा start button है, फिर उसमें all programs Then, accessories And then paint इस तरह से हमें steps करने है, तो हमारा paint जो है, वो open हो जाएगा अब मैं आपको computer में दिखाती हूँ यहां पर आप देख सकते हूँ, यह क्या है, start button यह क्या है, start button तब उस पर आमें click करना है, start button click करोगे, तब यहां पर आपको आएगा all programs आपको इस तरह से click करना है, all programs पर click हो जाने के बाद आपको कहां पर जाना है, accessories यह क्या है, accessories उस पर आप click करोगे तब यहां पर आप देख सकते हो, paint यह क्या है, paint उस पर आमें click करना है, तब देख सकते हो, कि हमारा paint के जो window है, वो open हो गया यह हमारा paint का window है Now we will study various types of tools यहाँ पे कौन-कौन से tools मैं आपको सिखाती हूँ सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो यह क्या है pencil tool यह क्या है pencil tool फिर यह क्या है fill with color जो हमें कोई shape लोगे उसमें हमें color करना है तो यहाँ से हमें color हम कर सकते हैं फिर यहाँ से हम font कुछ लिखना है वो हमें हम यहाँ से लिख सकते हैं फिर यह क्या है eraser हमें कुछ erase करना है तो erase कर सकते हैं फिर यहाँ से हम color picker color picker क्या है तो pick a color from a picture and use it for drawing कोई picture है जो color है वो हमें पसंदे कोई हमें image में लिया है वो हमें वापस से चाहिए तो यहां से हम ले सकते हैं फिर magnifier यहां से हम अमारा जो image है वो बड़ा छोटा कर सकते हैं यह जो color picker है वो क्या है for example मैंने यह shape लिया उसमें कोई color किया है red color अब मुझे oval shape में भी वो ही color चाहिए तो यहां से मैं color picker की help से मैं दोनों में same color ले सकती हूँ फिर यहां पर आप देख सकते हो paste है फिर cut, copy यह कहां सब कुछ कहां पर home tab में और फिर select कर सकते हो image को crop कर सकते हो resize कर सकते हो image को फिर यहां से brush tool ले सकते है यहां पर click करो के तक बहुत सारे brush मिलेंगे आपको फिर यहां पर आप देख सकते हो बहुत सारे shapes है यहां पर जो भी shape है आपको पसंदे वो आप shape ले सकते हो फिर यहां से हम line draw कर सकते हैं यहां से हम color choose कर सकते हैं यहां पे और कलर चाहिए तो यहां से भी हम ले सकते हैं ठीक है यह मैं बारी-बारी आपको सिखाते हूं यह कैसे करना है सबसे पहले क्या करना है हमें एक लाइन ड्रो करनी है तो यहां पे हमें सिखाया है let us draw some lines using different colors यहां पे line draw करनी है with the help of different color color अलग-अलग color से हमने line draw करनी है सबसे पहले कहां पे जाना है step 1 click on home tab and then select line from a shapes group then select a color from colors group step 3 bring the mouse pointer on drawing area then press the left mouse button and drag the mouse to draw a line हमें इस तरह से हमें line draw करनी है ठीक है यहां पे मैं आपको सिखाती हूं सबसे पहले कहां पे जाना है home tab तो यह क्या है हमारा home tab उस पैसे कहां पे जाना है line तो shapes group यह क्या है shapes group उसमें कौन सा कर लीना है line अब line ले लिया अब color लेना है कौन सा color चाहिए green color अब आमें यहां पे हमारा cursor आ गया अब हमें line draw करनी इस तरह से क्यों green color आया क्योंकि यहां पे आप देख सकते हो कि मैंने color यहां पे कौन सा लिया है green इसी तरह से आप यहां पे blue ले सकते हो blue लेने के बाद हम line draw करेंगे तो blue आ जाएगा फिर यहां पे light blue तो light blue color आ जाएगा फिर हमें black color चाहिए तो black color आ जाएगा फिर यहां पे pink color चाहिए तो line के इस से draw करना है यह जो हमारा cursor है उससे help से हमें line draw करना है यहाँ से देख सकते आप track करना है जितनी भी line बढ़ी करने उतनी हम line बढ़ी कर सकते और इतनी हम छोटी भी कर सकते छोटी करने के बाद इतनी line चाहिए Okay, then हमें mouse जो है इस तरह से mouse मैंने आप देख सकते हो कि मैंने पकड़ा हुआ है अब माउस की हेल्प से मैं अब उसको छोड़ दूँगी तब यहां पे हमारी लाइन जो है वो ड्रो हो गई ठीके नाउ अब क्या करना है Let us draw a rectangle and square, circle, rectangle, square, circle ड्रो करना है तो किसे करोगे तो सबसे पहले कहां पेचाना है होम टेप, उसमें से हमें कौन सा क्लिक करना है, rectangle और oval from shapes group, shapes group में हमें rectangle और oval मिल जाएगा फिर क्या करना है, move the pointer to drawing area and drag the mouse losing left mouse button and then you can draw your favorite shapes from with the help of shapes group यहां पे आप देख सकते हो, इस सबसे पहले कहां पे जाना है, home tab में, यहां पे shapes group में, यहां पे मैंने क्या लिया, rectangle, यहां पे भी लिखा होगा rectangle, इसको क्लिक करो फिर हमें drawing area में आना है, और मैंने जिस तरह से बोला है, इस तरह से हमारा cursor आ गया अब हमें mouse की help से इस तरह से देख सकते हो कि drag कर रहा है, इस तरह से हम drag करेंगे तो यहां पे हमारा rectangle जो है वो बन रहा है, जितना बड़ा चाहिए इतना बड़ा कर सकते हो, जितना छोटा चाहिए उतना छोटा भी कर सकते हो ठीके, इस तरह से हमारा rectangle जो है वो बन गया अब हमें oval बनाना है, तो वापस से आप देख सकते हो, उसकी बाजू में ही oval है उस पर click करो, फिर mouse की help से हमें drag करना है, जितना बड़ा चाहिए उतना बड़ा कर सकते हो, जितना छोटा करना उतना छोटा भी हम कर सकते है ठीके, इस तरह से हमारा oval भी बन गया ठीके, अब यहाँ पर हमें color change करना है, तो color भी हम change कर सकते हैं यहाँ पर green color लेना है, तो हम देख सकते हो, कि oval का color जो है, वो green हो गया ठीके, आज इतना ही रखूंगी ठीक, ठेंक यू